नमस्कार, City Post live के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्युष। आपके लिए एक बड़ी खबर है। ये खबर शराबबंदी से जुड़ी हुई है, लेकिन थोड़ी अलग तरह की खबर है। शराबबंदी को सफल बनाने के लिए नीतीश कुमार जी जान से जुटे हुए हैं। शराबबंदी कानून को लेकर मुख्यमंत्री बेहद गंभीर भी हैं। अपनी हर बैठक में वो शराबबंदी को प्राथमिकता पर रखते हैं। शराबबंदी को लेकर लगातार जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। पुलिस और उत्पाद विभाग की टीम लगातार छापेमारी कर शराब की खेप बरामद कर रही है, लेकिन जितनी बड़ी कार्रवाई हो रही है उतना ही बड़ा चेहरा शराब के अवैध कारोबार का सामने आ रहा है। सबसे बड़ा सवाल ये है कि शराब के अवैध कारोबारियों की इतने बड़े पैमाने पर गिरफ्तारी हो रही है, अवैध शराब की खेप पकड़ी जा रही है, फिर भी अवैध शराब का कारोबार थमने का नाम क्यों नहीं ले रहा? दरअसल कार्रवाई तो हो रही है, शराब के अवैध कारोबारी पकड़े भी जा रहे हैं, लेकिन उन्हें पुलिस और उत्पाद विभाग सजा नहीं करवा पा रही है। दूसरा सबसे बड़ा कारण शराब के अवैध कारोबार में पुलिस वालों की खुद की संलिप्तता है, यानी खुद पुलिस वाले इसमें शामिल हो गए हैं। जिस पुलिस महकमे को शराबबंदी को सफल बनाना है, अवैध शराब कारोबारियों और शराबियों के खिलाफ कार्रवाई करना है, अगर वही अवैध शराब का कारोबार करने लगे तो फिर शराबबंदी कैसे सफल हो सकती है? एक ऐसा ही मामला उजागर हुआ है गोपालगंज जिले में, जहां एक थानेदार ही शराब बेचते पकड़ा गया है। दो पुलिसकर्मियों को पकड़ा गया है, उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है। गोपालगंज में एसपी ने थानेदार को शराब बेचते हुए थाने में पकड़ा है। एसपी राशिद जमा ने बैकुंठपुर थाना अध्यक्ष लक्ष्मी नारायण महतो समेत दो और पुलिस वालों को गिरफ्तार किया और उनको निलंबित कर दिया गया है। उनको जेल भेजने की कार्रवाई शुरू हो गई है। और जानकारी के मुताबिक एसपी को शिकायत मिली थी कि थानेदार थाने में जब्त 40 लाख रुपए की शराब को नष्ट करने की बजाय उसका सौदा कर रहा है, उसे बेचने की तैयारी कर रहा है। एसपी ने तुरंत कार्रवाई की, छापा मारा और शराब बेचते दो पुलिसकर्मी पकड़े गए। लाखों की शराब बरामद हो गई। यह थानेदार शराब बेचने की जुगाड़ में लगा हुआ था। अगर समय से जनता ने सूचना नहीं दी होती तो 40 लाख रुपए में यह थानेदार जब्त शराब का सौदा कर चुका होता, लेकिन समय से पुलिस ने कार्रवाई की और पुलिस वाला पकड़ा गया। एसपी की इस कार्रवाई से पुलिस महकमे में हड़कंप तो है, लेकिन साथ ही शराबबंदी को पुलिस द्वारा पलीता लगाए जाने का मामला भी उजागर हो गया है। वैसे शराब के अवैध कारोबार में पुलिसकर्मियों की संलिप्तता पहली बार उजागर नहीं हुई है। गया में भी एसएसपी ने एक थानेदार को अवैध शराब के कारोबारियों से रिश्वत लेते रंगे हाथ पकड़ा था। दरोगा गिरफ्तार भी हुआ, लेकिन जेल जाने से पहले ही वह चकमा देकर थाने से फरार हो गया। बेगूसराय के लोगों ने भी अवैध शराब के कारोबार में शामिल एक थानेदार की घेराबंदी कर दी थी। थाने को सैकड़ों लोगों ने घेर लिया था और थानेदार को जेल भेजने की मांग पर अड़ गए थे। शराबबंदी के फेल होने का दूसरा सबसे बड़ा कारण पुलिस और उत्पाद विभाग के अवैध शराब के कारोबार में शामिल लोगों को सजा दिलवाने में फिसड्डी साबित होना है।
उत्पाद विभाग द्वारा दर्ज मुकदमों में सर्वाधिक मामले शराब पीने से जुड़े हुए हैं। बिहार में शराबबंदी कानून के तहत अप्रैल 2016 से 12 सितंबर 2018 तक एक लाख तैंतीस हजार तीन सौ उनचालीस मामले दर्ज किए गए हैं। बावन हजार एक सौ पचासी मामले उत्पाद विभाग ने दर्ज कराए, जबकि पुलिस ने इक्यासी हजार एक सौ चौवन प्राथमिकियां दर्ज की हैं। इस दौरान उत्पाद विभाग और पुलिस ने मिलकर एक लाख इकसठ हजार छह सौ बीस व्यक्तियों को गिरफ्तार किया। लेकिन जहां तक सजा दिलाने की बात है, शराब पीने और बेचने वाले एक लाख तैंतीस हजार तीन सौ उनचालीस लोगों पर मुकदमा तो हुआ, लेकिन सजा सिर्फ एक सौ इकतालीस लोगों को ही हो पाई। यानी लगभग डेढ़ लाख लोग शराब पीने और बेचने के आरोप में पकड़े तो गए, लेकिन सजा हुई केवल बावन शराबियों को और उनासी शराबी के कारोबारियों को सजा मिली। जब कारोबार चौगुना मुनाफा देने लगे और पकड़े जाने का सजा, पकड़े जाने पर सजा होने की गारंटी न हो, तो भला जेल जाने भर के डर से शराब के अवैध कारोबारी कहाँ से डरने वाले हैं। जाहिर है सजा नहीं हो पाने की वजह से लोग पकड़े जाने के बाद भी शराब पीना और बेचना नहीं छोड़ रहे हैं। बाकी कसर पुलिस वाले शराब के कारोबार में शामिल होकर पूरा कर दे रहे हैं। हाल के दिनों में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने छापेमारी के दौरान पकड़ी गई शराब को महीनों से थानों में रखे जाने को लेकर सवाल उठाया था, नाराजगी जताई थी। बैठक में ये बात उभर कर सामने आई कि डीएमएसपी तक को पता ही नहीं है कि जब्त शराब की जांच रिपोर्ट कहां से आनी है, और उसी जांच रिपोर्ट के इंतजार में शराब थानों में महीनों से पड़ी थी। मुख्यमंत्री ने अविलंब जब्त शराब की बोतलों को नष्ट करने का निर्देश दिया। अगर मुख्यमंत्री के इस आदेश का ठीक ढंग से पालन हो गया होता तो आज एक थानेदार थाने में जब्त शराब की बोतलें बेचते हुए गिरफ्तार नहीं होता। दरअसल पुलिस के बड़े अधिकारियों को या जिला प्रशासन के बड़े अधिकारियों को पता ही नहीं था कि जो बरामद हो रही है शराब, उसकी जांच किस लैब में कहां होनी है, और उसी लैब की रिपोर्ट के इंतजार में शराब नष्ट नहीं की जा रही थी, और इधर पुलिस वाले उसी शराब को बेच रहे थे। तो जिस पुलिस अधिकारियों के कंधे पर जिम्मेवारी है शराबबंदी को सफल बनाने की, शराब के कारोबारियों के खिलाफ कार्रवाई करने की, वहीं पुलिस वाले शराब बेच रहे थे। तो बहुत बड़ा खुलासा है और इससे साफ जाहिर है कि जब तक इस तरह के पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी, सख्ती से कार्रवाई नहीं होगी, कोई नतीजा नहीं निकलेगा। क्योंकि पुलिस वाले जब भी बड़े से बड़े अपराध करते हुए भी पकड़े जाते हैं तो उन्हें आभासी सजा दी जाती है, यानी निलंबन की कार्रवाई होती है। निलंबन तो कोई सजा है नहीं, ये तो बिल्कुल आभासी सजा है कि हाँ हमने सजा दे दिया। तो जब तक पुलिस वालों को आपराधिक सजा नहीं दी जाएगी, यानी उनके खिलाफ आपराधिक मुकदमे दर्ज नहीं किए जाएंगे, उनको नौकरी नहीं ली जाएगी, जब तक उनको जेल नहीं भेजा जाएगा तब तक ऐसी गलतियां वो करते रहेंगे। तो अब इस बार तो ये जेल जाएंगे दोनों थानेदार पुलिस वाले। मुझे लगता है कि अब सरकार सख्त हो गई है और मुख्यमंत्री पहले भी कह चुके हैं कि अब कोई भी पुलिस वाला रिश्वत लेते हुए पकड़ा गया या उसके खिलाफ कोई आपराधिक शिकायत आई तो केवल निलंबन की कार्रवाई नहीं होगी, यानी केवल आभासी सजा से काम नहीं चलेगा, उसके खिलाफ आपराधिक मुकदमे दर्ज होंगे और अपराधी की तरह ही उसके खिलाफ जांच भी होगी और उसे भी अपराधियों की तरह जेल भेजा जाएगा। आपको हमारी ये खबर अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपके सहयोग समर्थन से पिछले एक महीने में हम बत्तीस हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर बना चुके हैं और उम्मीद है कि आपका सहयोग समर्थन मिलेगा तो ये लाखों में आंकड़ा पहुंचेगा। धन्यवाद।